इंपॉर्टेंट फिजिकल क्वांटिटी है, जरूरत पड़ेगी हमें। जैसे एनर्जी की फॉर्म चेंज हुई उस स्फीयर की सरफेस से। हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे आप सब लोग? कल वाली क्लास हमारी हुई थी, फर्स्ट क्लास हमने कल ली थी unit and measurement वाले चैप्टर से, ठीक है। उसमें हमने बेसिक चीज़ें डिस्कस करी थी कि फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है, फिजिकल क्वांटिटी की measurement कैसे करी जाती है, उसका प्रोसेस क्या है और measurement की हमें ज़रूरत क्यों पड़ती है। उसके बाद हमने कुछ और चीज़ें डिस्कस करी थी जिसमें हमने पढ़ा था कि फिजिकल क्वांटिटी फर्दर कितने तरह की होती है, है ना। उसमें हमने पढ़ा था कि दो तरह की फिजिकल क्वांटिटीज होती हैं, एक होती है फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज और दूसरी होती हैं डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज। ओके, और इन फिजिकल क्वांटिटीज की measurement करने के लिए हमें कुछ सिस्टम ऑफ units की जरूरत पड़ती है। तो कल हमने सिस्टम ऑफ units को भी डिफाइन किया था। आप एक बार देख लीजिए पीछे वाले अपने नोट्स में कि सिस्टम ऑफ units है क्या। सिस्टम ऑफ units सिंपली क्या है, फंडामेंटल और डिराइव्ड क्वांटिटीज जो भी होती हैं उन सब के जो units होते हैं उसका एक कंप्लीट सेट बना लिया जाता है और उसको एक सिस्टम ऑफ unit बोल दिया जाता है, ठीक है। तो Physics में यानी कि साइंस में और टेक्नोलॉजी में हम लोग क्या करते हैं, कुछ अलग अलग सिस्टम ऑफ units यूज करते हैं। तो उसमें से जो commonly used system of units है, आज हम आज की क्लास में हम लोग उनका डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सिस्टम ऑफ unit से। सिस्टम ऑफ units, और इसमें पहले सबसे पहले पढ़ेंगे जो कॉमनली यूज्ड हम सिस्टम ऑफ units पढ़ते हैं उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जो सिस्टम ऑफ unit हम लोग पढ़ते हैं that is CGS system of unit, ठीक है। सबसे पहला जो मेरे पास सिस्टम ऑफ unit है that is CGS system of unit. इनके नाम में ही सब कुछ छिपा हुआ है, सीजीएस। आगे के जो भी सिस्टम ऑफ unit हम पढ़ेंगे उसमें भी आप देखोगे कि उनका नाम ही सब कुछ क्लियर कर रहा है। जैसे सीजीएस सिस्टम ऑफ unit है तो कोई भी सिस्टम ऑफ unit जो है ना वो फंडामेंटल क्वांटिटीज के unit फिक्स कर देता है, बाकी की क्वांटिटीज तो उनसे डिराइव ही करी जाती हैं, तो बाकी की जितनी भी क्वांटिटीज हैं उनके units इनकी टर्म्स में ही लिखे जा सकते हैं। यस और नो, ठीक है। तो अब ध्यान से देखिए, ये जो पहला लेटर है ये आपको बता रहा है कि लेंथ कैसे मेजर करी जाएगी। ये जो दूसरा लेटर है ये आपको बताएगा कि मास कैसे मेजर किया जाता है, और ये जो तीसरा लेटर है ये आपको बताएगा कि टाइम कैसे मेजर किया जाता है। तो सीजीएस सिस्टम ऑफ unit में लेंथ को मेजर किया जाता है, लेंथ मेजर करी जाती है सेंटीमीटर में। तो सेंटीमीटर का जो पहला लेटर है सी यहां आ गया, ठीक है। मास को मेजर करने के लिए ग्राम्स का यूज किया जाता है, यानी कि सीजीएस सिस्टम में मास को हमेशा ग्राम्स में नोट किया जाएगा, ठीक है। और अगला है हमारे पास टाइम। ये तीनों की तीनों फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं। अगला जो हमारे पास फिजिकल क्वांटिटी है that is time. Time को मेजर किया जाता है सेकंड्स में।
ठीक है, तो सीजीएस सिस्टम में हम लोग जो तीन फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं, लेंथ, मास और टाइम, उनको सेंटीमीटर, ग्राम और सेकंड में मेजर करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट नंबर टू पे आते हैं। नेक्स्ट सिस्टम ऑफ unit जो हम डिफाइन करते हैं that is F P S system. F P S system, ये एफ पी एस सिस्टम क्या है, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं कि इन ये जो लेटर लिखे हैं एफ पी एस, यही आपको बता रहे हैं कि इस सिस्टम ऑफ unit में इन तीन फंडामेंटल क्वांटिटीज को कैसे मेजर किया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल एफ मतलब फुट, पी मतलब पाउंड, एस मतलब सेकंड, यानी कि इसमें लेंथ को मेजर किया जाएगा फुट में। ठीक है, जब भी किसी ऑब्जेक्ट की लेंथ मेजर करी जाएगी, अगर वो एफपीएस में मेजर कर रहे हो तो उसको हमेशा फुट में, वन फीट, टू फीट या थ्री फीट, इस तरीके से आप बोलोगे। ठीक है, और जब भी आप मास मेजर करोगे एफपीएस में तो उसको हमेशा आप पाउंड्स में मेजर करोगे। ठीक है, एंड सिमिलरली तीसरी fundamental physical quantity that is time, time को जब एफपीएस में मेजर करोगे तो सेकंड्स में मेजर करोगे। ठीक है, दो हमने डिफाइन कर दिए हैं, दो और सिस्टम ऑफ units हैं जिनका यूज किया जाता है। नेक्स्ट तीसरे नंबर पे जो हमारे पास सिस्टम ऑफ unit है that is MKS system. MKS system, अब एमकेएस के भी नाम में सब कुछ छिपा हुआ है। इसमें लेंथ को मेजर किया जाएगा मीटर में, एम से मीटर आ गया। ठीक है, मास को मेजर किया जाएगा किलोग्राम में, तो किलोग्राम से के आ गया। ठीक है, टाइम को मेजर किया जाएगा सेकंड में, तो सेकंड से एस आ गया। ठीक है, सिंपल, यानी कि इसमें हम लोग लेंथ को मेजर करेंगे मीटर्स में, लेंथ मेजर करी जाएगी मीटर्स में, मास को मेजर किया जाएगा किलोग्राम में और टाइम को मेजर किया जाएगा सेकंड्स में। ठीक है, टाइम को मेजर किया जाएगा सेकंड में। अभी तक सिंपल लग रहा होगा क्योंकि तीन सिस्टम ऑफ unit अभी मैंने डिफाइन किए हैं और तीनों का जो नाम है वही क्लियर कर दे रहा है कि इसमें लेंथ, मास और टाइम को कैसे कैसे मेजर किया जा रहा है। ठीक है, चौथा सिस्टम ऑफ unit जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसको इंटरनेशनली एक्सेप्ट भी किया गया है, फिजिक्स में और टेक्नोलॉजी में उसी सिस्टम ऑफ unit का ज़्यादा यूज किया जाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट हम डिफाइन कर रहे हैं नंबर फोर पे international system of unit. International system of unit जिसको हम शॉर्ट में एसआई सिस्टम भी बोल देते हैं। याद रखेंगे, शॉर्ट में इसको एसआई सिस्टम भी बोल देते हैं, ठीक है। पूरा नाम क्या है? इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ unit. ये जो सिस्टम ऑफ unit है ये एक्चुअली एमकेएस और सीजीएस का थोड़ा सा मॉडर्नाइज्ड वर्जन है या उसी का एक्सटेंडेड वर्जन है, ठीक है। अब इसमें देखिए क्या करते हैं हम लोग। एसआई सिस्टम में हम लोग जो सात हमारी फंडामेंटल क्वांटिटीज जो हमने पिछली क्लास में डिस्कस करी थी उनके लिए इसने units बता दिए कि आप इन फंडामेंटल क्वांटिटीज को इंटरनेशनली ऐसे करके लिखोगे, ठीक है, अंडरस्टैंड। और दो क्वांटिटीज इसने और इंट्रोड्यूस करी, उनको सप्लीमेंट्री फिजिकल क्वांटिटी, क्वांटिटीज बोला जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले यही बात करते हैं कि इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ unit यानी कि एसआई सिस्टम ऑफ unit सात फंडामेंटल क्वांटिटीज को कैसे कैसे मेजर करता है या किन units में मेजर करता है। ये सबसे पहला काम होगा हमारा, ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से नोट करना। हमारे पास सेवन फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज हैं, तो सबको लिखते हैं, ठीक है। सबसे पहली फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी क्या है? That is mass. Number two पे आ जाती है मेरे पास लेंथ। नंबर थ्री पे आ जाता है टाइम। नंबर फोर पे हमने डिस्कस किया था electric current, electric current. Number पांच पे हमने डिस्कस किया था कल वाली क्लास में टेम्परेचर, टेम्परेचर, ठीक है। नंबर छह पे हमने डिस्कस किया था ल्यूमिनियस इंटेंसिटी, ल्यूमिनियस इंटेंसिटी, ठीक है। नंबर सात पे लास्ट जो था that is amount of substance, amount of substance, ठीक है। अब देखते हैं कि एसआई सिस्टम इनके क्या unit डिफाइन करता है और किस तरीके से इनको कंसीडर करता है। देखते हैं एसआई सिस्टम में मास को हमेशा किलोग्राम में मेजर किया जाएगा, ठीक है। लेंथ को हमेशा मीटर में मेजर किया जाएगा, लेंथ को हमेशा मीटर में मेजर किया जाएगा। टाइम को हमेशा सेकंड्स में मेजर किया जाएगा। इलेक्ट्रिक करंट को एम्पियर में मेजर किया जाएगा और टेम्परेचर को केल्विन में मेजर किया जाएगा। टेम्परेचर के लिए जो unit डिफाइन किया that is kelvin. Luminous intensity के लिए एक unit दिया कैंडेला, कैंडेला में मेजर किया जाएगा। और लास्ट है amount of substance, that is उसको हमेशा हम लोग मोल में मेजर करेंगे।
ठीक है, अब आगे जो मैं लिखने जा रहा हूं that is कि इन सभी फिजिकल क्वांटिटीज के जो unit है उनका शॉर्ट में सिंबल क्या यूज करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आपको किसी ऑब्जेक्ट के मास के बारे में बताना है कि इसका मास टेन, तो टेन किलोग्राम पूरा ना लिखने की जगह उसमें शॉर्ट में कुछ लिखेंगे हम लोग, ठीक है। तो हम लोग लिखेंगे शॉर्ट में K G, K into small G, metre के लिए हम लोग स्मॉल एम यूज करेंगे सब जगह, सेकंड्स के लिए स्मॉल एस यूज करेंगे, एम्पियर के लिए हम लोग कैपिटल ए यूज करेंगे, केल्विन के लिए कैपिटल के यूज करेंगे और कैंडेला के लिए small C small D use करेंगे। और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस जिसके लिए मोल यूज करते हैं ऐसा unit, उसके लिए जो शॉर्ट फॉर्म है वो एम ओ एल यूज करेंगे, ठीक है। तो ये सातों के सातों फिजिकल क्वांटिटीज के लिए जो एसआई Units हैं वो मैंने आपको यहाँ पे लिख दिया, एक बार इनको नोट कर लीजिए, ठीक है, और इनको अच्छे से दिमाग में बिठा लीजिए, क्योंकि आगे हम जितना भी काम करेंगे, जितने भी न्यूमेरिकल करेंगे, सभी में आपसे जो आंसर डिमांड किया जाएगा वो हमेशा एसआई सिस्टम ऑफ unit में ही डिमांड किया जाएगा। अगर उसने किसी और सिस्टम ऑफ unit में आपसे आंसर मांगा तो वो मेंशन करेगा, अगर कुछ मेंशन नहीं किया तो आपको हमेशा आंसर एसआई Units में ही निकालना है, ठीक है, अंडरस्टैंड। अच्छा, दो क्वांटिटीज एसआई सिस्टम ने और डिफाइन करी हैं, एक बार मैं उनके बारे में भी बता देता हूं। नेक्स्ट, दो क्वांटिटीज एसआई सिस्टम में और डिफाइन करी जाती हैं जिनको बोलते हैं supplementary physical quantities. Supplementary physical quantities, ठीक है। दो क्वांटिटीज कौन कौन सी हैं? नंबर वन पे है मेरे पास प्लेन एंगल। प्लेन एंगल वही सिंपल एंगल है जिसकी आप डेली लाइफ में बात करते हो, किसी ट्रायंगल का एंगल फाइंड कर लिया ना, ट्रायंगल के तीन एंगल होते हो तो तीनों एंगल जो उनको प्लेन एंगल बोल देते हैं, या ऐसा एंगल जो दो लाइनों को ऐसे करके ज्वाइन करने से उनके बीच में जो बनता है उसको प्लेन एंगल बोल दिया जाता है, ठीक है। यूजुअली आप उसको थीटा लिखते हो ना, तो प्लेन एंगल जिसको डिनोट करा करेंगे हम लोग थीटा से, ओके। दूसरी जो इन्होंने क्वांटिटी एक और डिफाइन करी एसआई सिस्टम में, that is solid angle, that is solid angle, ठीक है। इसको डिनोट किया जाता है ओमेगा के सिंबल से। इस तरीके का एक सिंबल बनाओगे आप, इसको बोल देते हैं ओमेगा, ठीक है। तो सॉलिड एंगल के लिए ओमेगा। ये दोनों सप्लीमेंट्री फिजिकल क्वांटिटीज हैं, यानी कि ये फंडामेंटल में नहीं आ रही हैं, उनकी कैटेगरी में नहीं आ रही है, ये अलग से डिफाइन करी गई है, ठीक है। अब जो प्लेन एंगल है उसको कैसे मेजर करेंगे? प्लेन एंगल को मेजर करने के लिए जो एसआई unit हम लोग यूज करेंगे that is radian, that is radian, ठीक है। कि इस पर्टिकुलर प्लेन में इन दो लाइनों के बीच में जो भी एंगल बन रहा है वो इतने रेडियन बन रहा है, है ना, वो पंद्रह रेडियन बन रहा है या बीस रेडियन बन रहा है, इस तरीके से उसको मेजर किया करेंगे, ठीक है। सॉलिड एंगल को हम लोग मेजर किया करेंगे स्टीरेडियन में, स्टीरेडियन, याद रखेंगे स्टीरेडियन, ठीक है, यानी रेडियन के आगे एस टी ई लगा देंगे तो वो स्टीरेडियन बन जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये इसमें से प्लेन एंगल तो आपके लिए से तो आप फेमिलियर हैं, लेकिन जो सॉलिड एंगल है इसके बारे में हो सकता है आपको अभी तक जानकारी ना हो कि सॉलिड एंगल होता क्या है। एक बार थोड़ा सा डिस्कशन सॉलिड एंगल के बारे में कर लेते हैं। देखिए प्लेन एंगल तो सिंपली जैसे होता है कि मेरे पास एक इस तरीके से लाइन है और एक इस तरीके से लाइन है, इन दो लाइनों के बीच में यहाँ पे ये जो एंगल बनता है इसको थीटा या इसी को प्लेन एंगल बोल दिया जाता है, ठीक है। इसको रेडियन में भी मेजर करते हैं, इसको डिग्री में भी मेजर करते हैं, है ना, ठीक है। अब सॉलिड एंगल जो है, solid angle actually three D figures में बनता है। जैसे मान लो मेरे पास एक स्फीयर है, तो स्फीयर के अंदर सॉलिड एंगल बनेगा। किस तरीके से बनता है? फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे पास ये मैंने एक स्फीयर कंसीडर कर लिया और इसका रेडियस मैंने ले लिया लेट से कैपिटल आर, ओके। अब इस स्फीयर के सरफेस के ऊपर आप बैठ जाइए और सरफेस के ऊपर बैठ के आप वहां पे एक एरिया कंसीडर कर लीजिए। सरफेस के, स्फीयर के सरफेस के ऊपर बैठ जाइए और वहां पे एक एरिया कंसीडर कर लीजिए, ठीक है। और मान लो आपने जो सरफेस के स्फीयर के सरफेस के ऊपर बैठ के ये वाला जो एरिया कंसीडर किया है, मान लो ये कुछ इस शेप का बना, इसको सभी पॉइंट से आप उस स्फीयर के सेंटर से ज्वाइन कर दीजिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो आप किसी बहुत बड़े गोले के ऊपर बैठ गए हो और गोले के ऊपर बैठ के गोले के ऊपर ही आपने एक ऐसे करके सर्कल ड्रॉ कर दिया। अब उस सर्कल की पेरीफेरी पे या उस सर्कल के सरकमफ्रेंस पे जितने भी पॉइंट्स हैं सभी पॉइंट्स को स्फीयर के अंदर सेंटर पे ज्वाइन कर दीजिए। जब आप ज्वाइन करेंगे तो आप देखेंगे कि इस तरीके की एक कोन सी बन रही है। यस और नो, इमेजिन कर पा रहे हो? आप देखेंगे कि वो जो मैंने ऊपर सर्कल ड्रॉ किया था उस सर्कल के सारे के सारे पॉइंट्स जब मैंने उस स्फीयर के सेंटर से ज्वाइन कर दिए हैं तो वहां पे ना एक कोन जैसी फिगर बन रही है। अब उस कोन के अंदर का ये जो एंगल है, ये जो एंगल बनेगा उस कोन के अंदर, इसी एंगल को बोला जाता है सॉलिड एंगल। समझ आ रही बात? स्फीयर के अंदर एक जो, जब आप स्फीयर के ऊपर बैठ जाते हो, इस स्फीयर की सरफेस से देखते हो, तो वो सरफेस वाला जो भी पार्ट आपने कंसीडर किया है उस पार्ट ने स्फीयर के सेंटर पे कितना एंगल सबस्टेंड किया है, ठीक है। कोन शेप की एक फिगर बनेगी, आपने ये देखना है कि ये सेंटर पे कितना एंगल बना रही है ऐसे करके, ठीक है। उसी को हम लोग सॉलिड एंगल बोलते हैं। अंडरस्टैंड? इसको मैथमेटिकली डिफाइन कैसे करते हैं, नेक्स्ट हम ये चीज डिस्कस कर लेते हैं। इन जनरल सॉलिड एंगल को लिखा जाता है सॉलिड एंगल, जिसको हम लोग ओमेगा से डिनोट करते हैं। सिंपल डेफिनेशन इसकी ये हो जाती है कि जो सरफेस एरिया आपने कंसीडर किया है, जो सरफेस एरिया आपने कंसीडर किया है डिवाइड बाय उस स्फीयर का जो रेडियस है उसका स्क्वायर।
डिवाइड बाय उस स्फीयर का जो रेडियस है उसका स्क्वायर। जैसे फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन देता हूं मैं आपको, आप बताइए कि पूरा का पूरा स्फीयर जो है उसका सॉलिड एंगल कितना होता है। देखिए पूरा का पूरा जो स्फीयर है उसका पहले तो मुझे सरफेस एरिया पता होना चाहिए, ठीक है। पूरा का पूरा जो स्फीयर है उसका मुझे सरफेस एरिया पता होना चाहिए। तो पूरे के पूरे स्फीयर का सरफेस एरिया कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, मान लो रेडियस स्मॉल आर है, ठीक है, डिवाइड बाय उस पर्टिकुलर फिगर का रेडियस, और रेडियस कितना है आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल, आंसर आ गया फोर पाई। तो सर्फ जो स्फीयर होता है उसका जो सॉलिड एंगल होता है जो सेंटर पे सबस्टेंड किया जाता है दैट इज फोर पाई। याद रखेंगे आप ये वाली चीज, क्लास ट्वेल्थ में इसकी बड़ी जरूरत पड़ती है, जब हम इलेक्ट्रोस्टैटिक में गॉस लॉ को पढ़ते हैं तब इस सॉलिड एंगल की वहां पे नीड होती है हमें, ठीक है। तो दो सप्लीमेंट्री फिजिकल क्वांटिटीज डिफाइन कर दिया एसआई सिस्टम ऑफ unit में, और सात फंडामेंटल के बारे में बता दिया। अब बाकी की कौन सी बची, कल हमने पढ़ा था फंडामेंटल होती हैं, डिराइव्ड होती हैं, तो बाकी की जितनी भी फिजिकल क्वांटिटीज बचेंगी वो डिराइव्ड हैं। अगर आपको फंडामेंटल के एसआई units पता है और आपको सप्लीमेंट्रीज के एसआई unit पता है तो बाकी जो भी आएंगी उनके एसआई units भी हम लोग निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक दो क्वेश्चन ट्राई करते हैं कि कैसे निकालेंगे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए सबसे सिंपल फिजिकल क्वांटिटी मेरे पास है एरिया, है ना। आप किसी भी फिगर का एरिया देखिए, चाहे स्क्वायर का चाहे सर्कल का, आपने देखा होगा उसमें दो लेंथ ही मल्टीप्लाई हो रही होंगी, यस और नो। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मैंने एरिया रेक्टेंगल का एरिया लिखना चाहता हूं, तो रेक्टेंगल का एरिया क्या आता है, लेंथ इनटू ब्रेड्थ। तो लेंथ भी एक तरीके का डिस्टेंस है, ब्रेड्थ भी एक तरीके का डिस्टेंस है, ठीक है। अब मुझे एरिया के एसआई unit बताने कि एरिया के एसआई units क्या होंगे। तो आपको पता है कि इस लेंथ को भी मीटर में ही मेजर किया जाएगा और इस लेंथ को भी मीटर में मेजर किया जाएगा, तो एरिया के एसआई units क्या आ जाएंगे, मीटर स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, मान लो मुझे वॉल्यूम के बारे में बताना है, तो जो वॉल्यूम है किसी भी फिगर का वॉल्यूम आप निकालोगे, थ्री डी फिगर जो भी होगी, जैसे मान लो क्यूबॉइड है तो length into breadth into height, या स्फीयर का भी वॉल्यूम लिखते हो तो आप क्या लिखते हो, four by three pi r cube. तो वहां पे आर क्यूब जो है वो सिंपली क्या है, रेडियस तीन बार मल्टीप्लाई हो रखा है, है ना। आप यही चीज नोट करोगे किसी भी ज्योमेट्रिकल फिगर का जब भी वॉल्यूम निकालोगे तो उसमें जो लेंथ है वो तीन बार मल्टीप्लाई हुई होगी। तो सबसे सिंपलेस्ट ही ले लेते हैं हम लोग, क्यूबॉइड ही ले लेते हैं, length into breadth into height. हम ये देखना चाहते हैं कि वॉल्यूम के एसआई units क्या आएंगे। वैसे आप फेमिलियर हो लेकिन हम देखना चाहते हैं, ठीक है। तो वॉल्यूम आ जाएगा, लेंथ को यहाँ पे मीटर में मेजर करेंगे, ब्रेड्थ भी तो लेंथ ही होती है, इसको भी मीटर में मेजर करेंगे, और हाइट भी एक तरीके का डिस्टेंस है या लेंथ है, उसको भी मीटर में मेजर करेंगे, तो आंसर आ जाएगा मेरे पास मीटर क्यूब। ये बड़ी सिंपलेस्ट फिजिकल क्वांटिटीज होगी जिनको हमने सीख लिया कैसे निकालते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीसरी फिजिकल क्वांटिटी।
लेट्स से मैंने डिफाइन किया डेंसिटी, मास डेंसिटी जिसको बोला जाता है, इंपॉर्टेंट फिजिकल क्वांटिटी है, जरूरत पड़ेगी हमें इसकी भी। अच्छा, डेंसिटी को डिफाइन कैसे किया जाता है? Density is simply defined as mass per unit volume, mass per unit volume. अब इसकी एसआई unit निकालिए आप खुद से, ट्राई करिए एक बार पॉज करके निकालिए इसके एसआई unit क्या आएंगे। मास फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है, इसके ऊपर पुट कर दीजिए, कितने आएंगे? मास को कैसे मेजर करते हैं एसआई सिस्टम में? केजी में, ठीक है। नीचे क्या आ जाएगा? वॉल्यूम। वॉल्यूम को कैसे मेजर किया जाता है एसआई सिस्टम में? ऊपर लिखा हुआ मीटर क्यूब। तो डेंसिटी को मेजर किया जाएगा KG metre raise to power minus three. आप इसको इस तरीके से लिखोगे, जब भी डेंसिटी के unit लिखोगे तो कुछ इस फॉर्म में लिखोगे, ठीक है। ऐसे भी लिख सकते हो, लेकिन ज्यादातर जो, अ, फॉर्म लिखी जाती है एसआई units की वो कुछ इस तरीके से लिखी जाती है मोस्ट ऑफ द बुक्स में, ठीक है। अगली क्वांटिटी लिखते हैं। नेक्स्ट क्वांटिटी मैं लिख रहा हूं स्पीड। नेक्स्ट क्वांटिटी मैं लिख रहा हूं स्पीड। अब देखिए स्पीड आपने छोटी क्लासेस में भी पढ़ा है कि स्पीड को सिंपली डिफाइन किया जाता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। तो यही मैं लिख रहा हूं यहाँ पे, पहले सिंपल उसकी डेफिनेशन लिखता हूं, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। अब फिर से डिस्टेंस मतलब लेंथ, और लेंथ को कैसे मेजर करते हैं? मीटर में, ठीक है। तो सिंपली इसमें तो आ जाएगा डिस्टेंस को मेजर किया जाता है मीटर में। मीटर के लिए हम लोग पूरा नहीं लिखेंगे, स्मॉल एम लिखेंगे। पहले मैं नोटेशन बता चुका हूं आपको, जब मैंने वो टेबल बनाया था सात फिजिकल क्वांटिटीज का, तो वहां पे मैं बता चुका हूं कि पूरा मीटर ना लिख के स्मॉल एम यूज किया जाता है। तो वही सिंबल आप सीधे के सीधे मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, ठीक है। नीचे आ गया यहाँ पे टाइम। टाइम को वहां पे मैंने बताया था सेकंड्स के लिए स्मॉल एस यूज किया जाता है, तो इसीलिए स्पीड के एसआई unit आ जाएंगे मीटर पर सेकंड। इसको कुछ इस तरीके से लिख दिया जाता है, मीटर पर सेकंड, ये स्पीड के एसआई unit है, ठीक है। अच्छा, स्पीड की तरह ही एक और फिजिकल क्वांटिटी होती है जिसको वेलोसिटी बोलते हैं। बस फर्क सिर्फ इतना है कि स्पीड एक स्केलर क्वांटिटी है और वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है। यस सर नो, ठीक है। तो स्पीड के एसआई unit भी मीटर पर सेकंड है, वेलोसिटी के एसआई unit भी मीटर पर सेकंड है। ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि एक अगली फिजिकल क्वांटिटी मैं आपसे और पूछने वाला हूं। नेक्स्ट जो फिजिकल क्वांटिटी है मेरे पास, that is acceleration, that is acceleration, ठीक है। अब एक्सेलरेशन को डिफाइन किया जाता है change in velocity, change in velocity divide by time taken, यानी वेलोसिटी में वो चेंज लाने के लिए कितना टाइम लगा, ठीक है। अब देखो, चाहे सिंपल वेलोसिटी हो चाहे चेंज इन वेलोसिटी हो, होगी तो वेलोसिटी ही, unit तो उसके वेलोसिटी वाले आएंगे। और अभी मैंने पीछे वाली स्लाइड में बताया कि स्पीड और वेलोसिटी सेम ही है, बस फर्क सिर्फ इतना है कि एक स्केलर क्वांटिटी है, दूसरी वेक्टर क्वांटिटी है, लेकिन एसआई यूनिट दोनों के सेम होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं एक्सेलरेशन के, जिसको स्मॉल ए से डिनोट किया जाता है, अगर एक्सेलरेशन के यूनिट लिखना चाहता हूँ तो ऊपर मैं वेलोसिटी के एसआई यूनिट लिख दूँ या फिर मैं स्पीड के एसआई यूनिट लिख दूँ, ठीक है। तो वेलोसिटी या स्पीड के एसआई यूनिट अभी लिखे थे हमने metre per second, metre per second. नीचे मैं टाइम के एसआई यूनिट लिख देता हूं, जो टाइम टेकन, जो टाइम लगा है वो चेंज लाने के लिए, टाइम के आपको पता है एस होते हैं यानी कि सेकंड होते हैं। तो इस तरीके से एक्सेलरेशन के जो एसआई यूनिट आ जाएंगे that is metre per second square, ठीक है। ये सिंपल सिंपल फिजिकल क्वांटिटीज है, हम सीख रहे हैं कि इनके एसआई यूनिट निकालते कैसे हैं। आगे और जब आप आगे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि और भी नई नई फिजिकल क्वांटिटीज इंट्रोड्यूस होती रहेंगी। तो आपने यहाँ पे यही देखा कि किसी भी क्वांटिटी के एसआई यूनिट निकालने के लिए हमें उसका एक फिजिकल फॉर्मूला पता होना चाहिए कि वो फिजिकल क्वांटिटी कुछ फंडामेंटल से या कुछ डिराइव्ड से किस तरीके से रिलेटेड है। जैसे मैंने एक्सेलरेशन लिखा तो एक्सेलरेशन को देखिए मैंने क्या लिखा, वेलोसिटी अपॉन टाइम है, है ना, वेलोसिटी अपॉन टाइम है। इसमें ये तो फंडामेंटल है, ये डिराइव्ड है। तो पहले मुझे वेलोसिटी के पता होने चाहिए थे, इसलिए मैंने पहले वेलोसिटी के पता कर लिए थे पहले, है ना। वेलोसिटी के वही होंगे जो स्पीड के होंगे, वो पुट कर दिए, नीचे टाइम जो कि फंडामेंटल उसके तो पता ही है सेकंड होते हैं, ठीक है। इसी तरीके से नेक्स्ट एक और फिजिकल क्वांटिटी देखते हैं। एक्सेलरेशन के बाद very important physical quantity that is force. Force, ठीक है। फोर्स को इन जनरल डिफाइन किया जाता है मास इनटू एक्सेलरेशन, जो simplest form Newton second law की बोली जाती है। ये एग्जैक्ट फॉर्म तो नहीं है न्यूटन सेकंड लॉ की, लेकिन सिंपलेस्ट फॉर्म जो बोली जाती है for a constant mass. Constant mass के लिए फोर्स को डिफाइन किया जाता है mass into acceleration, mass into acceleration. तो फोर्स को कैपिटल एफ से डिनोट किया जाता है, ठीक है। मास, मास के एसआई यूनिट क्या होते हैं, केजी, सिंपल भाषा में, ठीक है। और एक्सेलरेशन के एसआई यूनिट ये देखो अभी निकाल लिया हमने, metre per second square, metre per second square. तो इसी तरीके से फिर फोर्स के एसआई यूनिट क्या हो गया, KG metre per second square, ठीक है। लेकिन आप देखोगे कि बहुत सारी जगह जगह पे KG metre per second square ना यूज करके न्यूटन यूज किया होता है, ठीक है। तो आगे आने वाले डिस्कशन में हम लोग देखेंगे, कल कल वाली जो हमारी क्लास होगी हम देखेंगे कि कुछ प्रैक्टिकल यूनिट भी यूज किए जाते हैं। ये तो है ही कि ठीक है KG metre per second square, लेकिन इनके लिए एक शॉर्ट नेम भी यूज कर लिया जाता है, जैसे वन केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर को न्यूटन बोल दिया जाता है, ठीक है। आगे हम देखेंगे प्रेशर के लिए भी कुछ ऐसा यूनिट यूज किया जाता है। नेक्स्ट प्रेशर को ही डिस्कस कर लेते हैं। प्रेशर एक और फिजिकल क्वांटिटी है जिसका मैं फिजिकल फॉर्मूला बताता हूं, आप इसके एसआई यूनिट निकालने का खुद से ट्राई करिए क्या आने चाहिए, ठीक है। प्रेशर सिंपली डिफाइन किया जाता है फोर्स Per unit area, force upon area, ये इसका फिजिकल फॉर्मूला है, मैथमेटिकल फॉर्मूला है। आप इसके एसआई यूनिट निकालिए खुद से और फिर चेक करना। देखिए फोर्स के अभी हमने ऊपर निकाले, फोर्स के क्या है, केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, या फिर न्यूटन भी बोला जा सकता है इसको, केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर या फिर इसको न्यूटन भी बोला जा सकता है, ठीक है। तो ये तो सिंपली आ गए KG metre per second square divide by area. Area के क्या होते हैं, मीटर स्क्वायर। अब आप ये भी देखेंगे कि इन फॉर्मूलाज में जो जो कॉमन है उसको कट कर सकते हो, जैसे ऊपर भी एक मीटर आ रहा है, नीचे मीटर स्क्वायर आ रहा है, उसको आप कट कर सकते हो, ठीक है। तो मेरे पास आ जाएंगे केजी मीटर इनवर्स सेकेंड की पावर माइनस टू। तो प्रेशर के जो एसआई यूनिट आ गए वो मेरे पास आ गए केजी मीटर इनवर्स सेकेंड की पावर माइनस टू। इस तरीके से हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटीज के एसआई यूनिट निकाल सकते हैं अगर हमें अगर हमें सात फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज के एसआई यूनिट पता है, और साथ ही साथ जिसके भी आप निकालना चाहते हो उसके बारे में थोड़ा ये आइडिया होना चाहिए कि उसका मैथमेटिकल फॉर्मूला क्या है, यानी कि कैसे वो कुछ डिराइव्ड या कुछ फंडामेंटल क्वांटिटीज के साथ किस फॉर्म में रिलेटेड है, क्या उसका मैथमेटिकल फॉर्म बनता है। अगर आपको इतना पता है तो आप किसी भी फिजिकल क्वांटिटीज के यहाँ से एसआई यूनिट निकाल लोगे, ठीक है, अंडरस्टैंड, ठीक है। तो एसआई यूनिट में हमारा मेन मकसद यही होता है, पहले तो हम ये सीख ले कि एसआई यूनिट सात के क्या हैं, फिर उनसे डिराइव्ड के निकालने होते हैं, ठीक है। और कभी-कभी क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि एसआई सिस्टम ऑफ यूनिट क्यों यूज किया जाता है, क्या-क्या एडवांटेजेस हैं इसकी, ठीक है। थ्योरी में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि एसआई सिस्टम की क्या एडवांटेजेस हैं और इसको क्यों यूज किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट थोड़ा सा ये डिस्कस करते हैं कि इसकी क्या एडवांटेजेस हैं। तो जो एसआई सिस्टम है इसकी एडवांटेजेस के बारे में बात कर लेते हैं। एडवांटेजेस ऑफ एसआई सिस्टम, ठीक है, एडवांटेजेस ऑफ एसआई सिस्टम, इसको क्यों यूज किया जाता है, ठीक है। सबसे पहली चीज, ये जो सिस्टम है यानी कि जो एसआई सिस्टम है, SI system is coherent system. मैं सारे नाम क्लियर करूंगा कि कोहेरेंट का मतलब क्या है यहाँ पे, इज कोहेरेंट सिस्टम, ठीक है। अब कोहेरेंट सिस्टम का मतलब ये है कि एक ऐसा सिस्टम है जिसमें जो डिराइव्ड क्वांटिटी है वो फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज के या तो मल्टीप्लिकेशन से आ जाएंगी या उनके डिवीजन से आ जाएगी। आप उठा के देखो, अभी मैंने पीछे कुछ फिजिकल क्वांटिटीज डिस्कस करी थी, ध्यान से देखिए, यहां पे देखिए, जैसे मैंने एरिया डिफाइन किया तो एरिया फंडामेंटल तो है नहीं, एरिया तो डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी है, लेकिन ध्यान से देखिए एरिया दो फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज के मल्टीप्लिकेशन से आ रहा है, ठीक है। और वो फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज कौन सी थी, लेंथ और ब्रेड्थ भी सिंपली लेंथ होती है। और देख लेते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास वॉल्यूम था तो वॉल्यूम में क्या था, तीन लेंथ थी जो मल्टीप्लाई हो रही थी, ठीक है। और देख लेते हैं स्पीड को देख लेते हैं, स्पीड में देखिए ऊपर आ गया डिस्टेंस, डिस्टेंस मतलब लेंथ, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी, नीचे क्या आ गया टाइम, जो कि फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है। तो कहने का मतलब ये है कि कोहेरेंट सिस्टम वो होता है जिसमें जो डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज हैं वो फंडामेंटल के मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन में रिप्रेजेंट करी जा सके, ठीक है, और वो हम यहाँ पे बड़ा इजीली कर पा रहे हैं, ठीक है, और उनके units निकाल पा रहे हैं, ठीक है, इसलिए इसको कोहेरेंट सिस्टम बोला गया है। अंडरस्टैंड। अगली जो एडवांटेज है इसकी एसआई सिस्टम की, एसआई सिस्टम जो है वो एक रैशनल सिस्टम है। SI system is rational system, is rational system. ध्यान से समझेंगे ये रैशनल सिस्टम वाला वर्ड क्यों यूज किया गया है। रैशनल सिस्टम का मतलब ये है कि आपने एक फिजिकल क्वांटिटी डिफाइन कर दी, तो ये एक ऐसा सिस्टम है जिसमें उस फिजिकल क्वांटिटी की चाहे कोई भी फॉर्म आ जाए उसके एसआई यूनिट नहीं चेंज होंगे। हो सकता है ये बात अभी आपको क्लियर ना हुई हो, एक एग्जांपल लेके समझते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एनर्जी है, जैसे फॉर एग्जांपल हम डिस्कस कर रहे हैं एनर्जी, तो आपने देखा होगा एनर्जी तो बहुत तरह की होती है, काइनेटिक एनर्जी सुना होगा, पोटेंशियल एनर्जी सुना होगा, केमिकल एनर्जी सुना होगा, है ना, इस तरीके की बहुत सारी फॉर्म, न्यूक्लियर एनर्जी सुना होगा, बड़ी सारी फॉर्म आपने एनर्जी की सुनी होंगी। तो ऐसा ही सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जो सभी तरह की फॉर्म के लिए एक ही यूनिट बताता है, और एनर्जी के यूनिट ये बताता है जूल, एनर्जी के यूनिट ये बताता है जूल। यानी कोई भी एनर्जी हो, चाहे वो काइनेटिक हो, चाहे वो पोटेंशियल हो, चाहे वो केमिकल हो, चाहे वो न्यूक्लियर हो, चाहे वो हीट एनर्जी हो, चाहे वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी हो, किसी भी तरह की एनर्जी हो, उसके लिए ये एक ही ऐसा यूनिट बोलेगा, हर बार बोलेगा इसको जूल में मेजर कर लो, ठीक है। ये सबसे बड़ी एडवांटेज है इसकी। यानी अब आपको बार बार अलग अलग एनर्जी के यूनिट नहीं याद रखने की, एनर्जी की फॉर्म चेंज होगी तो मुझे कोई दूसरा यूनिट याद रखना पड़ेगा। ये वाली सुविधा आपको एमकेएस में नहीं प्रोवाइड होती। एमकेएस सिस्टम क्या करता है, जैसे एनर्जी की फॉर्म चेंज हुई उसके अकॉर्डिंग एनर्जी के यूनिट चेंज कर देता है। एमकेएस बोलता है कि आप हीट एनर्जी को कैलोरीज में मेजर करिए। एमकेएस सिस्टम बोलता है कि आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी को वाट आवर में मेजर करिए। तो वहां पे ये बड़ी दिक्कत आती है, ठीक है। इसलिए एसआई सिस्टम जो है एक रैशनल सिस्टम है, एक क्वांटिटी है, बस उसका एक ही एसआई यूनिट डिफाइन कर दिया, ठीक है। जैसे एनर्जी के लिए जूल बोल दिया, कोई भी मर्जी फॉर्म हो, क्या दिक्कत है, ठीक है। तीसरी एडवांटेज इसकी ये है, SI system is metric system. SI system is metric system, ठीक है। SI system is metric system. अच्छा, मीट्रिक सिस्टम का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल आपके पास कुछ एसआई यूनिट है, तो उनके कुछ मल्टीपल हो सकते हैं या उनके कुछ सब मल्टीपल हो सकते हैं, तो आप उनको टेन की पावर में लिख सकते हो।
सिंपल भाषा में बोलना चाह रहा हूं कि मान लो आपके पास सेंटीमीटर है, तो सेंटीमीटर को आप एसआई सिस्टम में क्या लिख सकते हो, यानी अगर उसको मीटर में कन्वर्ट करना चाहो तो क्या लिख सकते हो, one centimetre is equal to ten raise to power minus two metre, या one metre is equal to ten raise to power two centimetre. तो जिस सिस्टम में ये वाली सुविधा होती है हमें, उस सिस्टम को हम लोग मीट्रिक सिस्टम बोल देते हैं। तो चाहे सीजीएस सिस्टम है, चाहे वो एमकेएस सिस्टम है और चाहे वो एसआई सिस्टम है, तीनों के तीनों सिस्टम हमारे पास मीट्रिक सिस्टम है। इन तीनों में ये सुविधा रहेगी आपके पास कि आप क्या कर सकते हो, आ, जो कोई भी एसआई unit है उसका जो बड़ा यानी उसके जो मल्टीपल है या उससे जो छोटा यानी उसके जो सब मल्टीपल है उनको आप टेन की पावर्स में लिख सकते हो। ठीक है, एक ऐसा सिस्टम है जो मीट्रिक सिस्टम नहीं है। ये एमसीक्यू में क्वेश्चन आपसे जरूर पूछ सकते हैं कि इन चारों सिस्टम में से जो चार हमने अभी लिखे हैं कौन कौन से थे, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सीजीएस, एमकेएस, एफपीएस और एसआई। आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि इन चारों में से बताइए कौन सा सिस्टम है जो मीट्रिक सिस्टम नहीं है। तो चुपचाप किस पे क्लिक कर देना, एफपीएस सिस्टम पे। जो एफपीएस सिस्टम है ना वो कोई मीट्रिक सिस्टम नहीं है। ठीक है, तो तीनों एडवांटेज क्लियर हुई। एक लास्ट चौथी एडवांटेज और डिस्कस करते हैं इसकी। ये वाला जो सिस्टम है SI system is internationally acceptable system है, इंटरनेशनली एक्सेप्टेड सिस्टम है, एक्सेप्टेड सिस्टम। ठीक है, ये इसको सिंपल एज क्लियर कर लीजिए आप कि इंटरनेशनली सभी कंट्रीज इस सिस्टम को एक्सेप्ट करती हैं और जब भी वहाँ पे कोई scientific रिसर्च होती है और उसमें जो भी फिजिकल क्वांटिटीज आती हैं तो उनको हमेशा वो लोग एसआई सिस्टम के अंदर ही रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, यानी किसी भी कंट्री में आ, उनकी डेली भाषा में हो सकता है वो डिस्टेंस को माइल्स बोलते हों, लेकिन अगर वो कोई रिसर्च पेपर निकाल रहे हैं, किसी भी तरीके की scientific डिस्कशन चल रही है, ऑन पेपर डिस्कशन चल रही है, तो उसमें वो लोग क्या करते हैं, यही ट्राई करते हैं कि सारी की सारी क्वांटिटीज़ की जो unit है वो ऐसे ही रखी जाए ताकि ये पेपर जब दूसरी कंट्रीज में जाए या बाकी बच्चे पढ़ें तो उनको भी समझने में आसानी हो, उनको कन्वर्जन ना करना पड़े। तो इस तरीके से क्या हुआ कि एक आ, हम बोल सकते हैं सिमेट्री सी बन गई कि इस पेपर में सब कुछ ऐसा unit में लिखा हुआ है, तो मुझे उनको कन्वर्ट कर करके नहीं देखना कि अच्छा, क्योंकि आपने देखा था कल कि सिस्टम ऑफ unit चेंज करते ही, है ना, या unit चेंज करते ही क्वांटिटी का मैग्नीट्यूड थोड़ा हिल जाता है। अगर बड़ा unit यूज कर रहा हूं तो क्वांटिटी का मैग्नीट्यूड छोटा हो जाता है, अगर छोटा unit यूज कर रहा हूं तो क्वांटिटी का मैग्नीट्यूड बड़ा हो जाता है, है ना। ये वाली चीज हमने कल भी डिस्कस करी थी। ठीक है, तो अभी तक हमने क्या डिस्कस किया है, एसआई सिस्टम के बारे में डिटेल में डिस्कस किया है। एसआई सिस्टम से किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के unit कैसे निकाले जाते हैं, क्या उनकी एडवांटेजेस हैं, एक लास्ट चीज और डिस्कस करते हैं, फिर क्लास ओवर करते हैं। लास्ट चीज और डिस्कस करते हैं। आप देखोगे आने वाले डिस्कशन में जब आप आगे वाले चैप्टर्स पे बढ़ोगे, ट्वेल्थ में भी इलेवेंथ में भी, तो आप कुछ कुछ फिजिकल क्वांटिटीज के साथ ना कुछ स्पेशल वर्ड लिखे देखोगे, मेगा, माइक्रो, नैनो, फेमटो, इस तरीके से वर्ड लिखे हुए देखोगे। और वहां पे यूजली हम लोग देखते हैं कि क्लास में बच्चे पूछते हैं कि नैनो का क्या मतलब होता है, है ना, फेमटो का क्या मतलब है, माइक्रो का क्या मतलब है। तो उसके लिए मैंने क्या किया, एक टेबल बना दिया है। आप उस टेबल को नोट कर लीजिए अपनी नोटबुक पे और उसको याद कर लीजिए, ठीक है। उसमें क्या है कि मान लो आपको नैनो लिखा है तो नैनो का मतलब क्या है, ठीक है। कहीं पे मान लो डेसी लिखा है तो डेसी का मतलब क्या है, कहीं पे मिली लिखा है तो मिली का मतलब क्या है, ठीक है। नेक्स्ट मैं आपको वो टेबल दिखाता हूँ, आप एक बार उस टेबल पे नजर मार लीजिए। ये रहा, मैंने वो पूरा टेबल बना लिया है। ध्यान से देखिए मैंने क्या क्या लिखा है इसमें। यहाँ पे पहले वाले कॉलम में मैंने लिखा पावर्स ऑफ टेन। अच्छा, इस वाले कॉलम में मैंने टेन की सारी पॉजिटिव पावर लिख रखी है। ध्यान से देखिए, टेन की पावर वन है तो उसको डेका बोलते हैं, उसको बोलते डेका है, लेकिन अगर कॉपी में लिखा होगा तो उसको लिखा होगा D A, small D A. Ten की पावर टू है तो उसको हेक्टो बोल देते हैं, हेक्टो लिखेंगे स्मॉल एच से। टेन की पावर अगर थ्री है तो उसको किलो बोलते हैं। ये तो बहुत, इससे तो बहुत अच्छे से फेमिलियर हो आप किलो से, है ना, इससे तो बहुत अच्छे से फेमिलियर हो किलो के साथ, ठीक है। किलो का मतलब हजार, किलो का मतलब क्या होता है वन थाउजेंड या हजार, तो इसलिए टेन की पावर थ्री। कहीं पे भी किलो लिखा है तो मतलब वो टेन की पावर थ्री को रिप्रेजेंट कर रहा है। कहीं पे मेगा लिखा है, देखिए किलो, मेगा, गीगा, ये बड़े इंपॉर्टेंट है और ये बहुत ज्यादा यूज होते हैं, ठीक है। इनको जरूर ध्यान में रखना कि किलो, मेगा और गीगा का क्या मतलब है। मेगा का मतलब टेन की पावर सिक्स, गीगा का मतलब टेन की पावर नाइन, और ये सारी पॉजिटिव पावर्स हैं, ध्यान रखेंगे इस बात में, कंफ्यूजन नहीं करनी है, ठीक है। टेरा का मतलब है टेन की पावर ट्वेल्व, ठीक है। पेटा का मतलब है टेन की पावर फिफ्टीन और एक्सा का मतलब है टेन की पावर एटीन। तो इस वाली साइड में मैंने क्या लिख दिया, टेन की जो पॉजिटिव पावर है उनको प्रोनाउंस क्या किया जाता है। जब भी किसी फिजिकल क्वांटिटी के बारे में कुछ ऐसा लिखा हुआ ना कि लेट्स से एनर्जी इतने किलो है, है ना, एनर्जी इतने किलो जूल है, इस तरीके से बोला जाएगा कि इस किसी सिस्टम की एनर्जी इतने किलो जूल है। तो इसका मतलब आपको तो जूल में बात करनी है, तो आप क्या करोगे, किलो को हटा के वहां पे टेन की पावर थ्री लगा के उसको बोलोगे इतने जूल है। समझ गए इस बात को। इस वाली साइड में अगले वाले जो तीन कॉलम है, यहां पे मैंने क्या किया है, टेन की जो नेगेटिव पावर्स हैं, मान लो टेन की पावर माइनस वन है, टेन की पावर माइनस टू, टेन की power minus three, six, nine, twelve, fifteen and eighteen, इनको क्या बोला जाता है और इनको कैसे लिखा जाता है, क्या सिंबल यूज किए जाते हैं। ध्यान से देखिए, टेन की पावर माइनस वन है तो इसको डेसी बोला जाता है, स्मॉल डी से लिखा जाएगा हमेशा, ठीक है। टेन की पावर माइनस टू तो इसको सेंटी बोला जाता है, स्मॉल सी से लिखा जाएगा। आपने देखा भी है, अभी मैंने लिखा था सेंटीमीटर, तो जब मैंने सेंटीमीटर लिखा था तो मैंने सेंटी सेंटीमीटर को मीटर में कैसे कन्वर्ट किया था, यानी कि वन सेंटी का मतलब है ten raise to power minus two. आप देखा होगा आपने अभी मैंने क्या लिखा था, one centimetre is equal to ten raise to power minus two metre. तो मीटर का मीटर तो एज इट इज रहने दिया, लेकिन एस सी, सी का मतलब सेंटी, सेंटी का क्या मतलब है ten raise to power minus.
टू, ठीक है। आगे मैंने डिफाइन किया था मिली, टेन की पावर माइनस थ्री है तो इसको मिली बोला जाएगा, स्मॉल एम से इसको लिखा जाएगा सब जगह, ठीक है। टेन की पावर माइनस सिक्स है माइक्रो, टेन की पावर माइनस नाइन है नैनो। इसमें भी ये वाले जो तीन से चार हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट है, बड़े सारे क्वेश्चन में आपको ये देखने को मिलेगा। ट्वेल्थ में हम लोग देखेंगे वहाँ पे माइक कैपेसिटेंस को बताया जाता है माइक्रोफैरेड या नैनो फैरेड, है ना, या नैनो कूलम चार्ज के बारे में बोला जाता है। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए कि नैनो का, माइक्रो का या मिली का या सेंटी का इनका मतलब क्या है एक्चुअली, ठीक है। ये क्लैरिटी आपको होनी चाहिए, इसलिए मैंने पूरा का पूरा टेबल यहाँ पे दे दिया है। आप क्या कर सकते हो, इस पूरे के पूरे टेबल को अपनी नोटबुक पे नोट कर लें और इसको याद कर लें कि इस तरीके से जब भी ये सिंबल यूज किए जाएंगे, deci, milli, micro, mega, kilo, giga, तो मेरा मतलब क्या है उससे, उससे क्या मतलब है कि मेगा यूज किया तो टेन की पावर सिक्स लेनी है, अंडरस्टैंड, ठीक है। होपफुली ये सारी चीजें आपको आज क्लियर हुई होंगी। ये हमारी दूसरी क्लास थी। आगे आने वाले टाइम में हम लोग कल वाली क्लास में कुछ प्रैक्टिकल units के बारे में डिस्कस करेंगे कि कुछ प्रैक्टिकल unit, जैसे अभी मैंने बोला ना कि आप फोर्स को केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर भी लिख सकते हो, लेकिन यूजुअली यूज क्या किया जाता है, न्यूटन यूज किया जाता है। ऐसे और भी बड़े सारे unit है, लेंथ को मेजर करने के लिए, है ना, टाइम इंटरवल को मेजर करने के लिए कुछ और भी प्रैक्टिकल unit है, उनके बारे में बात करेंगे और फिर देखेंगे कि वो जो प्रैक्टिकल unit है वो इन फंडामेंटल units की टर्म्स में कैसे लिखे जाते हैं, क्या न्यूमेरिकल वैल्यू उनकी रहती है, ठीक है। ये हमारा कल वाली क्लास का डिस्कशन होगा, ठीक है। आज वाली क्लास में अगर आपको कुछ भी दिक्कत लग रही है तो आप क्या करिए, पहले पहली वाली क्लास जाके देखिए, वहां पे हमने फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज और पूरा डिस्कशन उसका डिटेल में किया है। एक बार उस क्लास को देखने के बाद फिर अब इस पे आएंगे तो आपको और ज़्यादा मजा आएगा इस क्लास में क्या क्या चीज़ें डिस्कस हुई हैं, ठीक है। तो इस तरीके से एक प्रॉपर वे में आप चलेंगे तो आपको प्रॉपर ये सारी चीज़ें समझ आएंगी कि किस किस तरीके से पहले चैप्टर को हमें प्रोसीड करना है, ठीक है। बीच में कोई भी क्लास उठा के अगर आप देखेंगे तो हो सकता है कि आपको समझने में दिक्कत आए। तो जो फर्स्ट चैप्टर है वो है ही इस तरीके का कि उसमें सिस्टमेटिक वेज में चीज़ें चलती हैं। वैसे तो पूरी Physics में ही ऐसा है कि पूरी की पूरी Physics में सारी चीज़ें सिस्टमेटिक वे में चलती हैं। अगर आपको काइनेमेटिक्स नहीं आता तो हो सकता है आपको आने वाले टाइम में डायनामिक्स में दिक्कत आए। काइनेमेटिक्स, डायनामिक्स और वेक्टर नहीं आता तो फिर मैकेनिक्स तो गई। इसी तरीके से आप पहले चैप्टर को बहुत अच्छे से करिए, इसमें जो जो टूल यूज हो रहे हैं उन टूल्स को अच्छे से क्लियर कर लीजिए, ठीक है, कि वो टूल कैसे आगे यूज करने हैं मैंने, अंडरस्टैंड, ठीक है। Thank you so much.